UPPCS Prelims 2024 की परीक्षा तिथि आ चुकी है। बहुत इंतजार था आप सभी को कल से। एग्जाम डेट आ चुकी है। 22 दिसंबर 2024 को आप सभी का एग्जाम है। बहुत लंबा संघर्ष आप सभी ने किया है। मैं सबसे पहले आप सभी को सैल्यूट करता हूं। जितने भी छात्र हैं, जितने भी स्टूडेंट हैं, सबने अथक परिश्रम किया है, बहुत मेहनत की है। और जो प्रयागराज में थे, मैं बहुत सारे छात्रों से कल मिला भी हूं। लगातार मैं आप सभी के बीच में ही था इस पूरी अवधि में। और सच में जब जब कुछ गलत हो रहा होता है, ऐसे एक साथ मिलकर के यदि आवाज़ उठाई जाए तो निश्चित तौर पे हर एक निर्णय को सही किया जा सकता है। अभी आर ओ आर ओ को लेकर के स्पष्टता बाकी है, अन्यथा यूपीपीसीएस की जो हमारी डिमांड थी वो पूरी हो गई है। एक ही शिफ्ट में, एक ही दिन में एग्जाम हो रहा है। 22 दिसंबर को आप सभी का एग्जाम दो सत्रों में होगा। पहला जीएस का पेपर है, दूसरा सीसेट का पेपर है। मैं भी अभी लौटा हूँ प्रयागराज से और अब जा कर के अभी आंखों में नींद बहुत ज़्यादा है। मैं सोया नहीं हूँ कई रातों से, नींद आ भी नहीं रही थी। 11 तारीख से जब से ये आंदोलन चल रहा था तब से लगातार दिमाग पूरी तरीके से यही बैठा हुआ था कि नॉर्मलाइजेशन जैसी परिस्थिति ना बने, और वो हो गया, बच गए उससे। तो चलिए, सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाइयाँ। जितने लोगों ने इसमें सहयोग किया, सभी छात्र लगे रहे, डिजिटल रूप से लगातार प्रयास किया गया और फिजिकल आंदोलन, महाआंदोलन ने अपना परिणाम दे दिया। तो यूपीपीसीएस वाले छात्र अब जितना है, देखिए अब 22 तारीख डेट है तो 22 को ही एग्जाम होगा। आर ओ आर ओ का एग्जाम था पहले इस टाइम पे, पर आर ओ आर ओ तो अब स्थगित हो चुका है। अब देखते हैं एग्जाम डेट जल्दी आनी चाहिए इसकी भी। आर ओ वाले बच्चे भी अपनी पढ़ाई जरूर करते रहें। अभी चूंकि बहुत सारे आपके मित्र छात्र सारे आंदोलन में हैं, तो आप उनका भी उत्साहवर्धन करें सभी के सभी। और पीसीएस वाले बच्चे अब पढ़ना चालू कर दें। ग्राउंड में भी मैं जितने बच्चों से मिला हूँ सबसे मैं एक ही बात कह रहा था कि पढ़ाई को कंटिन्यू रखना है और पढ़ाई ही काम आएगी परीक्षा वाले दिन। तो सभी लोग अब पढ़ना चालू करेंगे, मेहनत करना चालू करेंगे। मैं भी अब पिछले एक सप्ताह से क्लास नहीं ले रहा था क्योंकि मैं भी प्रयागराज में था और मैंने बहुत सारे वीडियोस तो नहीं जारी किए, मैंने एक वीडियो ही आप लोगों को जारी किया था। तो मैं लगातार वहाँ पर था, लगातार ज़मीन पर था, सारी चीज़ें थीं और पूरा प्रयास था, जो जो चीज़ें अपने से बन पड़ी। बहुत सारे मित्र, सारे शिक्षकगण, सभी का सपोर्ट, सहयोग, सबको बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। सभी लोग, बहुत सारे शिक्षक हमारे साथ में थे। तो अब यहाँ पर अब पढ़ाई चालू करनी है। देखिए इस अवधि में जब मैं आप लोगों के बीच में था, आप में से बहुत सारे लोगों ने मास्टर वीडियो की रिक्वेस्ट की है कि सर मास्टर वीडियो, आ, कुछ नए उपलब्ध करा जाए। एक तो करंट अफेयर्स का मास्टर वीडियो मैं 22 नवंबर को ही लेकर आ रहा हूँ आप सभी का, ठीक है। 22 नवंबर को करंट स्टार्ट होगा। 22 से फिर मेरा प्रयास रहेगा कि हर सप्ताह एक मास्टर वीडियो दिया जाए। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में भी बताइए कि मास्टर वीडियो आपको क्या चाहिए। बाकी जो यूपी पीसीएस मेंटरशिप वाले बच्चे हैं, कल से आपकी क्लास में स्टार्ट कर दूंगा। करंट अफेयर्स की क्लास सुबह मॉर्निंग वाली जो हमारी होती है कल से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। कल से क्लास कंटिन्यू हो जाएगी। अब सारी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी कल से, सारी क्लासेस। अभी तो देखो मैं थका हूँ, नींद भी बहुत ज़्यादा मुझे, मतलब मैं सोया नहीं हूँ कई रातों से, तो अभी मुझे थोड़ा सा रेस्ट चाहिए। एक दो आज मैं थोड़ा सा भी रेस्ट करूँगा। अब जाके अभी आया हूँ, लगातार चल रहा हूँ, आठ नौ घंटे से सफ़र है पूरा का पूरा, तो अभी मैं रेस्ट करूँगा। इसके बाद फिर मैं आपकी क्लास स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। और पढ़ना है साथ ही मास्टर वीडियो के साथ साथ देखो अभी प्लेलिस्ट आपकी बनी है, एक इंटायर वीडियो की, एक मास्टर वीडियो की बनी है। मेंटरशिप बैच वाले जो बच्चे हैं, मैंने वहाँ पर स्पेसिफिक टॉपिक जो दिया है, रिवीजन करवाया आप सभी का, वो सारी चीज़ें देखनी है। महा रिवीजन की क्लास भी कल से स्टार्ट हो जाएंगी सारी की सारी। और इस बीच में entire video, master video Azad academy के यूट्यूब चैनल पर आएंगे। करंट अफेयर्स की क्लास डेली रहेगी सुबह साढ़े पाँच बजे, निःशुल्क क्लास है। पाँच पैंतालीस से क्लास स्टार्ट होगी, तो कल से मॉर्निंग वाली क्लास में आ जाइएगा। और सारी क्लासेस में आज मैसेज भेज दिया जाएगा, पेड क्लासेस सारी स्टार्ट हो जाएंगी। बाकी पेड क्लासेस में सभी में रिकॉर्डेड सेशंस आपको जा रहे थे, लाइव सेशन कल से स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आप लोग भी पूरे जोश और जुनून के साथ अब पढ़ना चालू कर दीजिए। साथ ही आपके समीक्षा अधिकारी वाले जो मित्र हैं उनका भी उत्साहवर्धन करना। समीक्षा अधिकारी में भी नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया बिल्कुल नहीं होगी और इसके लिए सतत प्रयास, सतत आंदोलन चलता रहेगा। यूपी पीसीएस वाले जितने बच्चे हैं आप लोग बस आ, अब पढ़ना चालू कर दिए, क्योंकि अब टाइम इससे ज़्यादा मिलेगा नहीं। अच्छा, मेरी भी जो बात वहाँ पे छात्रों से हो रही, क्योंकि मैं वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों से मिला हूँ। मेरा प्रयास यही था, मैं एक स्टूडेंट के तौर पे ही आप लोगों के बीच में था, तो मेरा ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास ये था कि आपकी मनोदशा क्या चल रही है, तैयारी को लेकर, पढ़ाई को लेकर के आपके अंदर की जो बहुत सारी चिंताएं हैं। बहुत सारे लोगों से ऐसे से मिला जो सात सात आठ आठ मेंस दे चुके हैं, ऐसे बच्चों से भी मुलाकात हुई। कुछ ऐसे बच्चे भी थे जो पहले प्रयास में थे, कुछ ऐसे थे जो दूसरा तीसरा प्रयास कर रहे थे, कुछ ऐसे थे जो बहुत सारे एग्जाम दे रहे थे। तो मुझे अच्छा बहुत लगा सभी से मिल करके और मैं सच बताऊं, मैं आप सभी का बहुत बहुत ऋणी हूँ। आप सभी में से बहुत सारे सेलेक्टेड कैंडिडेट भी मिले। एक स्टूडेंट, मैं संगम भी गया था स्नान करने के लिए, तो एक हमारे स्टूडेंट थे वो संगम में भी मिले, उन्होंने बहुत हेल्प की, बहुत मदद की, उन्होंने गंगा घुमाया भी, तो उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया सभी का। जितने भी लोग मिले, बहुत सारे पुलिस में थे वहाँ पर जो हमारे स्टूडेंट थे, उनसे भी मुलाकात हुई। मतलब बड़ा मेरे लिए इमोशनल मोमेंट होता है जब मैं आप लोगों से मिलता हूँ और आप लोग बताते हैं इस तरीके से। तो दो तीन जो इलाहाबाद में पोस्टेड थे हमारे स्टूडेंट, वो भी आकर के मिले, तो अच्छा बहुत लगा। मतलब ये बहुत ही अपने आप में बहुत अच्छा मोमेंट था मेरे लिए। तो सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और अब पढ़ाने के लिए मैं कल से क्लास स्टार्ट कर रहा हूँ और कल से चीज़ें शुरू करेंगे। वैसे मेरा मन था कि आज से स्टार्ट करूँ, लेकिन अभी लेट हो गया हूँ, आते आते अब काफ़ी लेट हो गया है, नहीं तो मैं आज से ही क्लास, कल मैंने रात में जैसे ही आयोग का निर्णय आया था, निर्णय के बाद ही मैं वहाँ से निकल गया था, वही मैं सात आठ बजे निकल गया था। तो पूरी रात अभी सफ़र हुआ है, सोए नहीं हैं हम, तो अब जा कर के मैं अब सोऊंगा। बीच में आगरा में भी थोड़ा सा टाइम हमने व्यतीत किया, आगरा में कई सारे स्टूडेंट थे, बहुत सारे वहाँ पे उनसे सबसे मुलाकात की। तो चलिए अब मिलते हैं फिर से एक नए जोश के साथ, शुरू करते हैं, क्लास स्टार्ट करते हैं। आप सब लोग जुड़े रहिए इसी तरीके से। आपका अपना परिवार आज़ाद है इस एकेडमी में। मैं इतना काम अभी करवा दूंगा इस पूरी अवधि में, बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को। इंटायर वीडियो, मास्टर वीडियो भी आएंगे, कुछ प्रैक्टिस सेट वगैरह भी मैं शुरू कराऊंगा, ठीक है। चलो धन्यवाद।